नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। पहले चांद पर चमत्कार, अब सूर्य को नमस्कार। ISRO ने फिर रचा इतिहास। भारत के पहले सूर्य मिशन की लॉन्चिंग हुई सफल। Aditya L1 127 दिन में तय करेगा 15 लाख किलोमीटर की यात्रा। सूर्य के रहस्यों से उठेगा पर्दा। One nation One Election को लेकर घमासान तेज। तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ने उठाए सवाल। आम आदमी पार्टी ने भी किया विरोध, तो कई नेता कर रहे खुलकर समर्थन। राजस्थान से सामने आई मणिपुर जैसी घटना, महिला को निर्वस्त्र घुमाने की घटना पर फंसी गहलोत सरकार। शासन कानून व्यवस्था पर बीजेपी ने उठाए सवाल। छत्तीसगढ़ में आज बीजेपी कांग्रेस आमने सामने। Amit Shah ने भूपेश सरकार के खिलाफ आरोप पत्र किया जारी, तो rahul gandhi ने रटे रटाए अडानी मणिपुर का मुद्दा उठाया। Mumbai meeting के बाद विपक्षी गठबंधन इंडिया में seat-sharing को लेकर पड़ी फूट। mamata banerjee कांग्रेस पार्टी से नाराज, संयोजक पर भी तकरार। चौथी बैठक भी विपक्ष के नेताओं के बीच में दो फाड़। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात चांद के बाद सूर्य को फतह करने की। आज ISRO ने एक बार फिर से इतिहास रच दिया है। भारत का पहला सूर्य मिशन Aditya L1 को सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया गया है। Aditya L1 127 दिन यानी लगभग सवा चार महीने में 15 लाख किलोमीटर की यात्रा करेगा और उसके बाद सूर्य के रहस्यों से पर्दा उठाएगा। चंद्रयान तीन की ऐतिहासिक सफलता के बाद अब दुनिया भर की नजरें एक बार फिर से भारत पर लगी हुई है, क्योंकि दुनिया मानती है कि भारत का अब सूर्योदय हो गया है और दुनिया भर से बधाइयां भी आ रही है। कितना बड़ा इंपॉर्टेंट पल और कितना बड़ा इतिहास भारत ने रचा है।
देखिए, पूरी दुनिया आश्चर्यचकित इस बात को लेकर है कि अभी दस दिन पहले हिंदुस्तान पहला मुल्क ऐसा बना जो चांद के साउथ पोल पे जाके लैंड किया। वहां की तस्वीरें अभी ढंग से आई नहीं थी कि सूरज की ओर हम बढ़ चले। ये प्रधानमंत्री मोदी के काम करने की स्पीड को देखिए। और अब इस बात पे कोई डाउट नहीं रह गया है कि ISRO के तमाम जो पुराने साइंटिस्ट हैं, जो रिटायर कर चुके हैं, वो बार-बार बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी के आने के बाद से जिस तरह का पुश हिंदुस्तान के वैज्ञानिकों को दिया गया है, ये पहले नहीं हुआ करता था। सूरज की तरफ जो आज मिशन हिंदुस्तान का गया है, इसे 2008 में जाना था।
चंद्रयान थ्री के ऊपर किस तरीके से यूपी की सरकार में फंड कटिंग किया गया, तो ये सारी चीजें एक बात की ओर इशारा कर रहा है कि प्रधानमंत्री ही मीन्स बिजनेस। और जिस हिसाब से इसरो का परचम पूरी दुनिया में लहरा रहा है, वो हर हिंदुस्तानी के लिए एक फक्र करने का, एक गौरव करने का की बात है।
अब अगली खबर में बात One Nation One Election पर हो रही सियासत की। One Nation One Election के मुद्दे पर देश भर में बहस छिड़ गई है। मोदी सरकार ने 18 सितंबर से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र भी बुलाया है। बड़े-बड़े नेताओं के बीच में मीटिंग्स भी चल रही हैं और कुछ बड़े नेता विपक्ष के खुलकर इसका विरोध भी कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने मोदी सरकार को घेरते हुए कहा कि ये घबराहट है। One Nation One Election की बात करने वाले लोग कभी ये भी कह देंगे कि one nation one leader, one nation one religion, तो इसमें कोई शक की बात नहीं होगी। एक राष्ट्र एक धर्म, ये बेकार की बातें हैं। तो वहीं नीतीश कुमार ने कहा कि मैंने पहले ही कह दिया है कि जल्द चुनाव होंगे। तो साथ ही केजरीवाल की पार्टी ने भी इसका जमकर विरोध किया है। क्यों विपक्ष की तरफ से इसका विरोध किया जा रहा है?
विपक्ष जो विरोध कर रहा है उसके पीछे कोई दलील नहीं है। ये बस प्रधानमंत्री मोदी कोई काम करना चाह रहे हैं, उसका विरोध करना है, ये बस विरोध के लिए विरोध करना है, इसलिए विरोध। नीतीश कुमार तो पहले एग्रीमेंट में थे कि एक साथ चुनाव हो बहुत बेहतर होगा। ये देश लगातार हर छह महीने पे इलेक्शन, हर छह महीने पे इलेक्शन, और इसमें खर्च भी बचता है, और तो और सरकार को पांच साल फ्री होकर काम करने का समय मिल-, अगर ऐसा हुआ तो ये जो तोड़ फोड़ की राजनीति, सरकार गिराने, गठबंधन बदलने, इसकी राजनीति कैसे कर पाएंगे? कैसे फिर ये एक साथ अलग-अलग, देखिए किस तरह का ये मजाक है कि कांग्रेस पार्टी केरल में एक दूसरे के खिलाफ लड़ेगी असेंबली इलेक्शंस, और बंगाल में साथ में चुनाव लड़ लेती है। तो ये इस तरह के जो, जो राजनीतिक दांव पेच है वो इस तरह के सिस्टम में जहां एक बार एक इलेक्शन होगा तो हर पार्टी को एक ही स्टैंड लेना पड़ेगा हर चीज के लिए, गठबंधन एक जैसा ही होगा, ऐसा नहीं होगा कि असेंबली कुछ और लोकसभा कुछ और, तो बहुत सारी चीजें हैं। तो मुझे लग रहा है कि जिस तरह का कि जो दलीलें जो दी जा रही है वो बिना सिर पैर की है। और तेजस्वी यादव ये ज्ञान देंगे कि भाई एक देश एक लीडर एक धर्म और ये सारी चीजें, आप हर चीज में ऐसे बयान देना चाहते हो कि जिससे मुस्लिम वोटर जो है वो आपसे खुश हो जाए। ये तमाशा है।
काम इन लोगों से होता नहीं है, काम कुछ करना है नहीं। भाई बिहार में लालू यादव की सरकार इतने सालों तक रही, आपने क्या किया और किस बात के लिए आप इस तरह की बातें कर रहे हो कि भाई एक देश में एक जैसा इनकम हो? ये दिक्कत क्या है कि इस तरह के इलेक्शंस होंगे तो ये भ्रष्टाचारियों के लिए और विचारधारा विहीन पार्टियों के लिए बहुत बड़ी दिक्कत खड़ी होगी।
अगली खबर में बात राजस्थान से आई मणिपुर जैसी शर्मनाक घटना की। राजस्थान के Pratapgarh में एक आदिवासी महिला को निर्वस्त्र करके घुमाने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने एक्शन लेते हुए महिला के पति समेत नौ लोगों को गिरफ्तार तो कर लिया, पर राजस्थान की ashok gehlot सरकार सवालों के घेरे में आ गई है। शर्म की बात यह है कि दो दिन तक राजस्थान का शासन और प्रशासन सोता रहा, उसके नाक के नीचे ऐसी दुखद घटनाएं घटी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। बीजेपी की तरफ से ashok gehlot के इस्तीफे की मांग भी की जाने लगी है। जो मणिपुर से वीडियो आई थी उसमें विपक्ष ने किस तरह से हंगामा काटा था हमने देखा, पर राजस्थान से भी सेम वही खबर, क्यों विपक्ष इस पे चुप है?
देखिए, अगर हिपोक्रेसी क्या होती है उसको समझना है तो उन लोगों के ट्विटर हैंडल पे जाइए, उन दलाल पत्रकारों के, नेताओं के, जो मणिपुर को लेकर के इतना बवाल मचा रहे थे और बड़ा दो महीने तक वीडियो को दबा करके रखा गया था। अभी इनके घर में ये काम हुआ है। कांग्रेस पार्टी कहां है? कहां है लड़की हूं लड़ सकती हूं प्रियंका वाड्रा? कहां है अरविंद केजरीवाल जो जाना चाह रहा था मणिपुर? अभी rahul gandhi क्यों नहीं जा रहे राजस्थान मिलने के लिए? दिक्कत क्या है कि बड़ा ही सेलेक्टिव तरीके से हिंदुस्तान में मीडिया मुद्दे को उठाती है। यह मुद्दा मणिपुर से कम नहीं है, ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन आप देखिए किस तरह से मीडिया इसको ट्रीट कर रहा है। ये तमाम पत्रकार, एनालिस्ट और सारे लोग चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे कि मणिपुर के चीफ मिनिस्टर की इस्तीफा हो। भाई कोई गहलोत का इस्तीफा मांगेगा? भारतीय जनता पार्टी मांग रही है क्योंकि वो अपोजिशन में है, लेकिन कहां है वो सेंसिबल लोग जो अपने आप को बड़ा रैशनल और ह्यूमन राइट्स के प्रति पता नहीं क्या क्या अपने आप को ये लोग समझते हैं। अभी इनके मुंह में दही क्यों जमी हुई है? ये साफ है कि ये लोग, इनके आंखों के ऊपर एक तरह का चश्मा लगा हुआ है जिसमें इनको गलतियां कुछ जगह नजर आती हैं, और जब इनके राज्य में सारी चीजें होती है तो ये पूरी तरीके से अंधे बन जाते हैं।
बिल्कुल।
अगली खबर में बात छत्तीसगढ़ की, जहां एक मंच से Amit shah ने हुंकार भरी तो दूसरी तरफ rahul gandhi भी आज छत्तीसगढ़ के दौरे पे थे। Amit shah ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के खिलाफ एक आरोप पत्र जारी किया। Amit shah ने कहा कि यहां पर पांच साल से घपले घोटालों की सरकार, अत्याचार की सरकार और वादा खिलाफी की सरकार चल रही है। भूपेश राज में छत्तीसगढ़ में सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार बढ़ा है। कोयला, शराब, पीडीएस के बाद ऑनलाइन सट्टा ऐप घोटाले में राज्य सरकार की भूमिका है। सीएम बघेल ने प्रदेश को लूटकर गांधी परिवार का एटीएम बनने का काम किया है। तो दूसरी तरफ rahul gandhi Raipur के राजीव युवा मितान सम्मेलन में शामिल हुए, जहां rahul gandhi ने एक रैली को संबोधित किया, पर रैली में भी rahul gandhi का वही रटा रटाया रवैया देखने को मिला। अपने हर भाषण की तरह rahul gandhi आज पीएम मोदी पर बरसे, अडानी मणिपुर का मुद्दा उठाया। एक तरफ Amit shah ने कांग्रेस पार्टी की पोल पट्टी खोलकर रख दी, भ्रष्टाचार की लिस्ट बता दी, पर rahul gandhi को क्या हो गया है?
देखिए, इसमें कोई डाउट नहीं है, भ्रष्टाचार बहुत ज्यादा है छत्तीसगढ़ के अंदर, लेकिन यह भी मानना पड़ेगा कि बघेल साहब एक पॉपुलर मुख्यमंत्री हैं। लेकिन rahul gandhi को क्या हो गया? आज फिर आपने मणिपुर की बात उठा दी, ये जानते हुए कि राजस्थान में क्या हुआ है। आपको कोई पॉलिटिकल माने ये समझ में नहीं आता ये किस तरह की बातें आप करते हो। दूसरी चीज, अकेले क्यों कर रहे हो भाई? कल आप साथ में वहां भाषण दे रहे थे कि हम लोगों तक जाएंगे, एक साथ रैलियां करेंगे, सारा कुछ जो है अकेले करेंगे, मिलजुल के सारे सारे लोग मोदी सरकार के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ जो है मिलकर रैलियां करेंगे, उसके लिए कमेटी बना रहे हैं। अकेले क्यों कर रहे हो? कहां है इंडिया? ये आप जो ये दिक्कत क्या है, rahul gandhi वो चाह रहे हैं कि सारी चीजें उनके हिसाब से चले, जो मन आए आप बोले। भाई आपने शरद पवार से पूछा कि अडानी का मसला उठा रहे हैं, उस पर आपकी क्या राय है? अडानी अडानी करते करते आप जो है वो अपना पूरा जो पिछले दस साल का जो समय है उसको आपने बर्बाद किया, और अब मणिपुर का मामला आप उठा रहे हैं। राजस्थान के ऊपर आपको कम से कम कुछ बोलना चाहिए, कम से कम एक ट्वीट तो करना चाहिए। तो ये बताता है कि rahul gandhi किस तरीके से 2024 में अपने ही इस I N D I A वालों को धोखा देकर प्रधानमंत्री के रेस में खुद को दिखाना चाह रहे हैं।
जी, अब बात करते हैं आज की आखिरी खबर की। Mumbai meeting के बाद विपक्ष में तकरार बढ़ती जा रही है। seat-sharing को लेकर mamata banerjee नाराज चल रही है। mamata banerjee चाहती हैं कि seat-sharing को लेकर जल्द से जल्द फैसला हो, पर कांग्रेस पार्टी इसे डिले पे डिले कर रही है और यही वजह है कि mamata banerjee कल मुंबई की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुई। तो वहीं विपक्षी गठबंधन की चौथी बैठक को लेकर भी तकरार की खबरें सामने आ रही है। क्यों आखिर mamata banerjee नाराज हो गई हैं?
mamata banerjee की नाराजगी बिल्कुल वाजिब है। गठबंधन झंडे से नहीं, गठबंधन लोगों से नहीं, गठबंधन सोशल मीडिया पे प्रचार प्रसार के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने से नहीं होगा। गठबंधन का पहला जो पहली जो सीढ़ी है, पहली जो शर्त है, वो यही है कि कौन कहां कैसे लड़ेगा। ये जो टिकट बंटवारे का जो फॉर्मूला है वो क्या है। कांग्रेस पार्टी डिले इसलिए करना चाह रही है क्योंकि वो नहीं चाह रही कि वो कॉम्प्रोमाइज करे। कांग्रेस पार्टी की रणनीति बिल्कुल साफ है कि इसको इतना डिले करते चले जाओ ताकि ये जो चार राज्यों में जो चुनाव होने वाले हैं उसके नतीजे आ जाएं, जिसमें दो तीन जगह पर अगर हम जीत जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी को हरा देते हैं, तो फिर वो अपनी मर्जी से डिक्टेट कर सकेंगे कि हम कहां लड़े कहां नहीं लड़े। Mamata banerjee ये चाह रही है कि वामपंथियों को लेकर के स्थिति क्लियर हो। अगर कांग्रेस पार्टी और वामपंथी मिलकर चुनाव लड़ेंगे बंगाल के अंदर ममता के खिलाफ, तो ममता इस गठबंधन में क्यों रहेगी? केजरीवाल भी चाह रहे हैं कि जल्दी इसका फैसला हो। अगर केजरीवाल के खिलाफ पंजाब और दिल्ली में कांग्रेस पार्टी अपने उम्मीदवार को खड़े करेगी तो फिर अरविंद केजरीवाल इस I N D I A में क्यों रहेंगे? तो कई सारी चीजें हैं जो बड़ा ही कॉम्प्लेक्स है। कांग्रेस पार्टी चीजों को टालने में लगी हुई है। वामपंथियों के साथ करार करके mamata banerjee हो, नीतीश कुमार हो या फिर अरविंद केजरीवाल हो, इनको झांसे में रखना चाह रही है। और इन लोगों को ये बात अब समझ में आ गई है। और वैसे भी अब देखिए ये किस तरह का I N D I A है। तीन महीने में जो लोग न लोगो तय कर पाए, न झंडा तय कर पाए, न कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तय कर पाए, न कोई चेहरा कम तय कर पाए, संयोजक के नाम पे भिड़ गए। इतना कंफ्यूजन जब गठबंधन बनाने में ही है, अगर इसे सरकार दे दिया जाए इन लोगों के हाथ में तो देश का जो है बेड़ा गर्क करके रख दे।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।